नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने favourite YouTube channel SK education में। आज हम आपको बताएंगे कि academic bank of credit क्या है। ये अभी लेटेस्ट ही ugc ने एक नोटिफिकेशन जारी करके इसके बारे में जानकारी दी है, तो आप चाहे तो ugc की website पर भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आप हम आपको बताते हैं कि academic bank of credit यह एक वर्चुअल स्टोर हाउस है जो हर स्टूडेंट के डेटा का रिकॉर्ड रखा जाएगा। इसके लिए कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ को academic bank of credit scheme में अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसके बाद वहाँ पढ़ने वाले हर स्टूडेंट का डेटा स्टोर होना शुरू हो जाएगा। यदि कोई स्टूडेंट बीच में ही पढ़ाई छोड़ देता है तो उसे टाइम पीरियड के हिसाब से फर्स्ट ईयर कंप्लीट करने पर सर्टिफिकेट, सेकेंड ईयर पर डिप्लोमा या डिग्री दी जाएगी। फर्स्ट ईयर पास करने पर सर्टिफिकेट, सेकेंड ईयर पास करने पर डिप्लोमा और तीन साल का कोर्स पूरा करने पर डिग्री दी जाएगी। यह कमर्शियल बैंक की तरह काम करेगा। स्टूडेंट इसके कस्टमर होंगे और यह शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी एक अहम फ़ायदेमंद होगा, जिसमें भाई फर्स्ट ईयर करने के बाद किसी कारणवश अगर कोई स्टूडेंट पढ़ाई छोड़ देता है तो उसको सर्टिफिकेट मिल जाएगी। अगर वो चाहता है कि मैं अपनी पढ़ाई को दोबारा सुचारू रूप से करूं तो उसको डिप्लोमा होगा। अगर वो सेकेंड ईयर भी करके छोड़ देता है या डायरेक्ट सेकेंड ईयर करके छोड़ देता है तो, और फिर अगर वो थर्ड ईयर भी कंप्लीट करता है तो उसको डिग्री दी जाएगी। तो ये थी जानकारी about the academic bank of credit. I hope friends ये वीडियो आपको अच्छी समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। इसी, इसी प्रकार के वीडियोस प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।